नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने पसंदीदा चैनल National News Aap Tak पर। मैं हूं कुलदीप कुमार। दोस्तों, रोज की तरह आज भी लेकर आया हूं आपके लिए pratapgarh जिले के दिन भर की बड़ी और प्रमुख खबरों को। खबरों पर नजर डालने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप हमारी खबर को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, खबर को लाइक और शेयर करें। तो आइए नजर डालते हैं pratapgarh जिले के दिन भर की बड़ी और प्रमुख खबरों पर। pratapgarh जिले के दिन भर की बड़ी और प्रमुख खबरों की शुरुआत करते हैं कुंडा से, जहां पर लखनऊ के ओला कैब ड्राइवर की हत्या कर शव फेंक दिया गया। मृतक के पास मिले आधार कार्ड से उसकी पहचान हुई। खबर पाकर परिवार के लोग भी पहुंचे। पुलिस हत्या के कारणों को पता लगाने में जुटी हुई है। लखनऊ के विनीत खंड दो गोमती नगर निवासी सत्तावन वर्षीय प्रेमचंद यादव पुत्र विश्वनाथ यादव ने अपनी कार ओला कैब में लगा रखी है। वह रविवार रात करीब आठ बजे कार लेकर घर से निकला। आखिरी बार रात में करीब ग्यारह बजे उसकी बात पिता से हुई। उसने लखनऊ में ही होने की बात बताई। इसके बाद फिर परिवार के लोगों से संपर्क नहीं हुआ। रात में करीब साढ़े तीन बजे उसकी गला रेत कर हत्या कर दी गई। शव मनगढ़ कुंडा में स्थित यमुना शिक्षण संस्थान गेट के सामने मनगढ़ हरू मार्ग के किनारे फेंक दिया गया। सोमवार सुबह करीब सात बजे ग्रामीणों ने खून से लथपथ शव पड़ा देखा तो सूचना पुलिस को दी। सूचना मिलने पर सीओ कुंडा अजीत सिंह व कुंडा कोतवाल प्रदीप कुमार पुलिस टीम के साथ घटनास्थल पर पहुंचे तो देखा अधेड़ का गला रेत कर हत्या की गई थी। बगल में मोबाइल, पर्स, टी शर्ट व पैंट रखा था। शरीर पर सिर्फ अंडरवियर व मोजा था। पर्स में मिले आधार कार्ड से मृतक की पहचान प्रेमचंद यादव के रूप में हुई। पुलिस ने मोबाइल को चेक किया तो देखा कि एक नंबर से कई बार फोन आया था। उस नंबर पर फोन लगाया तो कॉल विश्वनाथ ने रिसीव किया। बताया कि यह मोबाइल नंबर उसके बेटे का है। फिर उन्हें घटना के बारे में जानकारी दी गई। पिता ने बताया कि प्रेमचंद घर से वैगनार कार लेकर निकला था। वह दो मोबाइल फोन रखता था, एक फोन कीपैड वाला और दूसरा एंड्राइड। एंड्राइड फोन से वह लोकेशन देखता था। उसका शव घटनास्थल पर जहां मिला था वहां एंड्राइड फोन व कार नहीं मिली। पुलिस के अनुसार रात करीब ग्यारह बजे तक उसकी लोकेशन चार बार लखनऊ रेलवे स्टेशन के पास थी। इसके बाद उसने कार में लगे जीपीएस को बंद कर दिया था। उधर घटनास्थल के पास एक पेट्रोल पंप है। उस पेट्रोल पंप पर लगे सीसीटीवी कैमरे के फुटेज में देर रात करीब तीन बजे प्रेमचंद की कार मनगढ़ मोड़ से गांव की ओर जाती और साढ़े तीन बजे बाहर आती दिखी। यमुना शिक्षण संस्थान में लगा सीसीटीवी कैमरा बंद था। हालांकि स्कूल गेट पर खून के छींटे दिखे। इससे पुलिस यह आभास लगा रही है कि हमले के दौरान खुद को बचाने के लिए प्रेमचंद ने स्कूल का गेट फांदने का प्रयास किया होगा। फिलहाल पुलिस सभी बिंदुओं की जांच पड़ताल कर रही है। अगली खबर भी कुंडा से ही है, जहां पर ड्यूटी से घर लौट रहे प्राइवेट जल निगम कर्मी पर बाइक सवार तीन युवकों ने हमला कर दिया। शोर सुनकर आसपास के लोग दौड़े तो हमलावर जान से मारने की धमकी देते हुए भाग निकले। पीड़ित की तहरीर पर पुलिस मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। हथगवां थाना इलाके के शीतल के पूर्व कदमपुर बेती गांव निवासी पैंतालीस वर्षीय तीरथलाल यादव उर्फ पेड़ई पुत्र रामफल कुंडा में प्राइवेट जल निगम कर्मी है। रविवार की रात वह बाइक से घर जा रहा था। जैसे ही वह चौसा गांव के सामने पहुंचा, बाइक सवार तीन युवक पहुंचे। चलती बाइक पर डंडे से उसके सिर पर हमला कर दिया। इससे वह घायल होकर गिर पड़ा तो फिर उसे पीटने लगे। शोर सुनकर जब आसपास के लोग दौड़े तो हमलावर जान से मारने की धमकी देते हुए मौके से भाग निकले। सूचना पर पहुंची पुलिस घायल को उपचार के लिए सीएचसी कुंडा ले गई। मामले में पीड़ित की तहरीर पर पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है।
अगली खबर हथगवां थाना इलाके से है, जहां पर जमीन और चुनावी रंजिश को लेकर दो पक्षों में मारपीट हो गई, जिसमें एक अधेड़ की मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस जांच पड़ताल में जुटी हुई है। हथगवां थाना इलाके के जैसावा गांव निवासी तिरपन वर्षीय राम समुझ सरोज का भतीजा राजा राम पूर्व प्रधान रह चुका है। पिछले पंचायत चुनाव में राम समुझ का पूरा परिवार प्रधान पद के प्रत्याशी जावेद आलम के साथ था, जबकि राम समुझ का विपक्षी भगवान दीन का परिवार प्रधान पद के प्रत्याशी संतोष सरोज के साथ था। संतोष चुनाव जीत गया, जबकि राम समुझ का पक्ष चुनाव हार गया। इसी बीच पट्टे के तालाब व खेत पर कब्जे को लेकर भी दोनों पक्षों में विवाद हो गया, जिसके बाद दोनों परिवारों के बीच तनातनी चल रही थी। सोमवार की दोपहर करीब 12 बजे भगवान दीन के परिवार के लोगों ने राम समुझ सरोज के घर पर धावा बोल दिया। इस दौरान दोनों पक्षों में जमकर मारपीट हुई, जिसमें राम समुझ व उसके बेटे संजय को गंभीर चोटें आई। इस पर परिजनों ने डायल 112 को सूचना दी, लेकिन पुलिस नहीं पहुंची। ऐसे में परिजन दोनों घायलों को लेकर थाने पहुंचे, जहां से इलाज के लिए सीएचसी कुंडा भेज दिया गया, जहां पर चिकित्सकों ने राम समुझ को मृत घोषित कर दिया, जबकि संजय को रेफर कर दिया गया। उधर मौत की खबर सुनते ही परिजन रोने बिलखने लगे। सूचना के घंटों बाद पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पीड़ित परिजनों ने हत्यारोपियों के खिलाफ पुलिस को नामजद तहरीर दी है। पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। अगली खबर बाबागंज इलाके से है, जहां पर समय से विद्यालय न खुलने पर बच्चे शिक्षक का इंतजार करते रहे, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अब देखना यह है कि विभागीय अधिकारी ऐसे बेलगाम शिक्षकों पर कोई कार्रवाई करते हैं या फिर मूक दर्शक बनकर देखते रहेंगे। बाबागंज ब्लॉक क्षेत्र के लाखीपुर स्थित प्राथमिक पाठशाला में सुबह के आठ बजकर पंद्रह मिनट पर कोई शिक्षक विद्यालय नहीं पहुंचा था। विद्यालय गेट पर ताला लटक रहा था। ऐसे में विद्यालय में पढ़ने वाले छात्र छात्राएं गेट पर खड़े होकर शिक्षकों का इंतजार कर रही थी। इसी बीच उधर से गुजर रहे मीडिया कर्मियों की नजर पड़ी तो उन्होंने वीडियो बना लिया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो आनन फानन में शिक्षक विद्यालय पहुंच गए। हालांकि अब देखना यह है कि क्या लेट लतीफ आने वाले शिक्षकों के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाएगी या फिर नहीं। खंड शिक्षा अधिकारी ऋचा सिंह ने बताया कि मामला संज्ञान में आया है, जांच कराई जाएगी। अगली खबर लालगंज से है, जहां पर एटीएम से रुपए चोरी करने वाले अंतरजनपदीय गिरोह के एक सदस्य को पुलिस ने चेकिंग के दौरान गिरफ्तार किया है। हालांकि पुलिस को चकमा देकर उसका साथी मौके से फरार हो गया। पकड़े गए आरोपित के पास से एक ब्रेजा कार, मोबाइल व फ्रॉड से निकाले गए बाईस हजार चार सौ रुपए बरामद हुए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर उसे जेल भेज दिया। लालगंज सीओ रामसूरत सोनकर ने सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि 10 जुलाई की रात सवा नौ बजे कस्बे के काला काकर मार्ग पर शराब की दुकान के पास से चेकिंग के दौरान अखिलेश को पकड़ा गया। उसका साथी विनय सरोज वहां से फरार हो गया। पूछताछ में अखिलेश पुत्र नन्हेलाल ने बताया कि वह लालगंज थाने के पड़किया गांव का निवासी है। उसका साथी विनय सरोज उर्फ बीनू पुत्र रामराज परसपुर का रहने वाला है। इनके कई साथी हैं जो एटीएम से पैसा चुराने में मदद करते हैं। अखिलेश के पास विभिन्न बैंकों के तीन दर्जन एटीएम कार्ड, एटीएम से पैसा चोरी करने में प्रयुक्त की जाने वाली चिमटी नुमा डिवाइस, एक ब्रेजा कार मिली है। इन पर जनपद व गैर जनपद में दस मुकदमे दर्ज हैं। फरार अपराधी की तलाश जारी है। अगली खबर मानधाता इलाके से है, जहां पर रहने वाली एक किन्नर ने सोमवार को पीएससी और मेडिकल कॉलेज में जमकर हंगामा किया। शोर शराबा सुनकर लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। दोनों पक्ष के लोग भी मौके पर पहुंच गए। मानधाता में रहने वाली किन्नर मुस्कान का आरोप है कि भगवानपुर के एक युवक ने उससे पाँच साल पहले शादी की।
और फिर उसे छोड़ दिया। इससे परेशान होकर वह भटक रही है। सोमवार को किन्नर को पता चला कि शादी करने वाले युवक को घर वालों ने दुबई भेज दिया है। वह सुबह ग्यारह बजे युवक के घर पहुंच गई। मुस्कान का आरोप है कि ससुराल वालों ने उसे पीट दिया, गला दबाकर जहर पिलाकर मारने का प्रयास किया। किसी तरह खुद को छुड़ाकर भागी। पीएचसी मानधाता पहुंची। वहां उसने अपने साथ हुई घटना को लेकर हो हल्ला मचाया तो चिकित्सकों ने प्रताप बहादुर अस्पताल रेफर कर दिया। मुस्कान का कहना है कि उससे पैसे ऐंठने के बाद युवक का पिता उसकी फिर से शादी करना चाहता है, ऐसा वह होने नहीं देगी। शादी के एवज में युवक का घर बनवाया, गाड़ी खरीद कर दी, काफी पैसे नजराने के तौर पर दिए। अब वह युवक उसे ठुकरा रहा है। उधर युवक के पिता का कहना है कि बेटे की कोई शादी किन्नर से नहीं हुई है, वह उसकी गाड़ी चलाता था। इस दौरान किन्नर ने उसे जाल में फंसा लिया, उसे गुलाम की तरह रखना चाहती है। यशो मानधाता वीरेंद्र यादव का कहना है कि उनके पास कोई नहीं आया था, तहरीर मिलेगी तो कार्रवाई की जाएगी। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, कल फिर मिलेंगे pratapgarh जिले के दिन भर की बड़ी और प्रमुख खबरों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।